तो चलिए आज हम नई रेसिपी के साथ थाजी रहें और अब ले लेते हैं गेहू का आटा और ये मैंने एक कप ले लिया ये मैंने दो कप गेहू का आटा ले लिया है तो आज की रेसिपी हम गेहू के आटे से ही बनाने वाले हैं और चने से तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा डाल देते हैं नमक इसमें हम थोड़ा ही नमक डालेंगे ज्यादा नहीं आटा में कभी भी डालते हैं हलका नमक ही डालते हैं तो यह हमने मिक्स कर लिया अब चलिए इसको हम गुद के ले लेते हैं तो इसमें हम डालेंगे सबसे पहले पानी पानी हमें एक की बार में नहीं डालना है हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इसका हम जैसे रोटी का आटा बनाते हैं सेम वैसा ही हमें आटा इसका बनाके ले लेना है तो चलिए हम गूंत के ले ले रहे हैं तो ये देखिए हमने आटे को गूत लिया है अब इसको हम रखते हैं साइड में अब चने की तयारी करते हैं तो ये हमने चना बिगा करके लिया है देखिए हम आपको फोड के दिखा दे रहें ये हमने बिगा कर ले लिया है और तब इसको अब हम बनाना इस्टार्ट करेंग तो उसमें हम थोड़ा सा डालेंगे जीरा और काली मिर्ज ये हमने ले लिया है अब इसको हम पहले पीस करके ले लेंगे आप चाहो तो सिल्बटे पे पीस लो या चाहो तो मिक्सी के जार में तो सबसे पहले मैं मिक्सी के जार में ये मसाले पीस ले रही हूँ तो हमारा ये मसाला पीस के हो चुका है ऐसा ही हमें पीसना है जादा हमें फाइन पाउडर नहीं करना है तो अब चलिए उसी मिक्सी जार में हम डालते हैं चना और चने को भी हम डाल के पीसेंगे तो चलिए ये हमने चना डाल दिया है अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा लसुन और मिर्ची तो ये हम लसुन डाल दे रहे हैं इतना और इसमें हम डालेंगे तीन से चार मिर्ची अपने तीखे के हिसाब से और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती और अद्रक अब हम इसमें धनिया की पत्ति डाल दे रहे हैं तो ये सारी चीजें हमें पीश लेना है तो हमारी मिक्सिजार में ये तो नहीं आ रहा है हम दूसरे में पल्टी करेंगे और पीश लेंगे और इसमें अगर आपको एक दो चमच पानी लगता है तो वो डाल के आप पीश सकते हो लेकिन ज़्यादा पानी नहीं डालना है अब इसमें हम मसाला जो पीश करके लिए था उसको डालेंगे जीरा और काली मिर्च और अब इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल दिये और थोड़ी सी इसमें हम मिर्ची पाउडर क्योंकि हमने मिर्ची पहले पीश के डाला हुए तो थोड़ा ही हम डालेंगे ज़्यादा नहीं डालेंगे तो ये हमारा मिर्ची पाउडर हो गया डालके अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हींग तो दाल का बनाओ या चने का बनाओ ये सब चीजों का बनाओ तो इसमें हींग डालो न तो अच्छा स्वाद आता है तो ये हमने हींग डाल दिया और नुकसान भी नहीं करता है कोई और इसमें डालेंगे हम नमख अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालना है तो यह हमने डाल दिया अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करके ले लेंगे तो चलिए इसको हम मिक्स करके ले लिए हैं अब इसको हम साइड करते हैं तो हमने जो आटा गुन्ता था उसकी हम लोईयां बना करके ले लिए हैं तो अब चलिए इसका हम बनाते हैं तो इसको आप हाथ से भी पतला कर सकते हो या अब ऐसे चकले पे भी बना सकते हो तो हमने देखिए ऐसे इसको बेल करके इतना पतला किया है अब इसमें हम जो बनाए थे चने का तो इसको हम इसमें डाल देंगे तो ऐसे इसको डाल करके जितना इसमें आता है ज्यादा नहीं नहीं तो हमारा बाहर निकलने लगेगा अब ऐसे हम इसको मोड देंगे ये देखिए ऐसे हम साइड साइड से दबाके ले लेंगे तो इसको अच्छी तरह से हमें पैक करना है ताकि हमारा इसमें से जो मसाला हमने भरा है वो निकलेना तो आप उंगलियों से या आपको जैसे जमे वैसे आप इसको दबा के पैक कर सकते हो तो ये देखिए हो गया है हमारा यह हमने एक बना लिया अब पूरा बना लेते हैं तो यह देखिए हमने बना करके इसको ले लिया है और इसको अच्छी तरह से पैक किया है हमने ताकि इसमें का मसाला न निकले तो चलिए हमने कड़ा ही रखा है उसमें डाला है पानी बाकी हमने कुछ भी नहीं डाला है बस साधा पानी हमने डाल के लिए और इसमें उबाला रहा है तो हमें ऐसे उबलते पानी में इसको ऐसे उबालना है थंडे पानी में नहीं डालना है नहीं तो यह चपकने लगता है तो इसके लिए हम उबलते पानी में इसको डाल रहे हैं तो अब ऐसे ही सारा जितना हमने बनाया है उतना इसमें हम डाल देंगे और इसको हम बिना ढ़के ही पकाएंगे इसको ढ़केंगे भी नहीं और इसको जैसे हम चलाते हैं वैसे चला के पकाएंगे ये बिलकुल भी चिपकने वाला नहीं है कि हमने तेल नहीं डाला हमने नीचे कुछ छन्नी नहीं रखी ऐसी कोई दिकत नहीं होनी वाली है तो 10 मिनिट में पका लेंगे और पकाने के बार तो ये देखिए हमारा पक चुका है इसको आप लकडी से भी चेक कर सकते हो या फिर आप ऐसे ही बनाओगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि हमारा पक चुका है तो चलिए ये हमें तो पता चल गया है कि ये पक गया है अब चलिए इसको हम निकाल के एक एक करके ले लेते हैं ये देखिए अब इसको हम निकाल लेते हैं ऐसे चान करके पानी हमारा सारा तो ये हमारा हो गया है अब इसको हम सारा ऐसे ही निकाल करके ले लेते हैं और आगे भी और ऐसे ही जितना हमने बनाया है उसको ऐसे ही हम उबाल करके ले लेंगे तो चलिए अब हम इसकी कुछ तैयारी करेंगे तड़के के लिए तो पहले इसको हम ठंडा करेंगे कड़ाई में से निकालने के बाद हम ठंडा कर लेंगे तो ये देखिए हमारा ठंडा हो चुका है और ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा और बहुत अच्छे से हो चुका है तो हम आपको तोड़ के इसको दिखा रहे हैं ये देखिए अंदर का भी बहुत अच्छे से पक चुका है कच्चा बिल्कुल भी नहीं है तो चलिए अब यहां कड़ी पत्ता का यूज नहीं कर रही हूँ यह बस सरसो डाल रही हूँ और आप जीरा भी डाल सकते हो पर मैं यहां जीरा नहीं डाल रही हूँ बस सरसो का ही तड़का दे रही हूँ तो यह हमारा तड़का हो गया जब यह तड़का हमारा चटख जाए इसके बाद हम अपना इसमें जो बनाए है चने का फारा उसको हम इसमें डाल देंगे तो यह देखिया हमारा चटख चुका है इसमें हम डाल के आप जाहो तो 3, 2, 1 या ऐसे ही चार-पांच भी आप तल सकते हो एक साथ में इससे कोई दिक्कत नहीं होगी तो चलिए इसको देखिए ऐसे ही उलट-पलट करके हम सिकाई करेंगे और यह बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं बहुत अच्छे से हो जाएगा यह देखिए तो ऐसे ही हम तल करके ले लेंगे उलट-पलट के तो यह देखिए हमारा तल चुका है और बहुत अच्छा इसमें कलर भी आ चुका है तो यह हमारी रेसिपी हो गई है रेडी तो चलिए अब इसको हम एक एक करके निकाल के ले लेंगे हमारा यह तल चुका है तो इसको सारा निकाल के हम ले लेते हैं तो यह देखिए हमारा चने का फरा बना के रेडी है और ये देखिए तोड के भी बहुत अच्छा ये बना हुआ है बहुत सॉफ्ट बना है गेहूं के आटे में तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और कॉमेंट कीजिए धन्यवाद बाबाए